मामले में एक नया अपडेट आया है सलमान के घर हुई फारिंग का नया CCTV फोटेज भी सामने आया है और CCTV फोटेज में फारिंग करते नजर आ रहे हैं शूटर गैलेक्सी अपार्टमेंट के पास से शूटरों ने फारिंग की है जेल में बंद बदमाशों से मुंबई ATS की पुछताज लगातार जारी है दोनों शूटर्स को गुजरात से मुंबई ले जाया जा रहा है तो फिलाल आपको बता दे गैलेक्सी अपार्टमेंट में रविवार सुभा तक्रीबन पांच बज़े दो बाइक सवार बदमास आते हैं और तीन राउंड फाइरिंग करके मौके से फराग हो जाते हैं पहले कुछ CCTV फोटेज सामने आये थे जिसके आधार पर इन बदमाशों की तलाश कर ली गई है मुंबई ग्राइम ब्रांच ने और जो हम आपको दूसरी तस्वीर दिखा रहे हैं ये दोनू शूटर हैं शूटर एक शूटर दो हम आपको दिखा रहे हैं ये दोनू शूटर इसको फिलाल जो है वो गुझरात से गरफतार कर लिया गया है अब आगे इनसे पूश्टाज की जाएगी कि आखिर इनका कनेक्शन किससे हैं किसके कहने पर इनोंने गोलिया चलाई कहां से निया हत्यार सप्लाइ किये गए और किसके कहने पर यह यहाँ पर पहुंचेते कह के रहने वाले हैं और क्या इनका मकसद है क्या इससे पहले भी इनों ने कोई ऐसी वादात को अंजाम दिया है इनका पीछे का क्राइम रिकॉर्ड भी खंगाला जाएगा इन सभी पहलों पर अब आगे चर्चा की जाएगी लेकिन इस पूरे मामले में ये गिरफतारी का होना ये साफ तोर पर पुलिस के लिए एक बहुत बड़ा क्लू है तो सल्मान खान के घर हुए हमले पर बड़ा परदफास हुआ है मुंबई पुलिस सूत्रों के मताबिक इस हमले के पीछे का मकसद सल्मान खान को जराना और फिल्म इंडरस्ट्री में देहशत पैदा करना है ताकि वसूली का कारोबार आसानी से मुंबई में जमा सके। सूत्रों का ये भी दावा है कि इसी लिए गैंग्स्टर अन्मोल विष्टोई के नाम से सोचल मीजा पर जो पोस्ट जाली गई उसमें अंडर वर्ड डॉन दाउद इबराहिम का जिक्र किया गया। सूत्रों के मताविक दावद का नाम लिखने के पीछे की सबसे बड़ी वज़ा ये बताना था कि मुंबई में दावद की कोई हैसियत नहीं बची है और उसकी जगा लॉरेंस गैंग ने ले ली है। देखें पोलिस की टीम वहाँ पर मौजूर है और वो जो है लगातार तफ्तीश करती हुए नजर आ रही है। अपनी जगा डमी कैंडिडेट बैठाकर परिक्षा पास करने वाले चार और ट्रेनी एसाई को गरफतार किया है। सभी ट्रेनी एसाई राजस्तान पुलिस अकादमी यानी आर पी ए में ट्रेनिंग कर रहे थे और सभी को कोट में पेशी के बाद पांच दिन के रिमांट पर भेज दिया गया है। टे केर बाउट। डमी केंडिडेट बैठा कर पास की एसाई परिक्षा।